हेलो प्यारे बच्चो मैं हूँ आपका भाया दिसब सिंग और आप सभी देख रहे हैं आपका अपना यूटीब चैनल रुसी यस क्लासेस और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BSC 3rd year के 6th semester chemistry का जो हमारा पहला paper है जिसका नाम organic synthesis B है उसके अंतरगत जो हमारा unit 2 है जिसका नाम organo metallic compounds है उसके अंतरगत हम बात कर रहे थे grignol reagents के बारे में ठीक है और उसके अंतरगत हम या समझ रहे थे कि chemical properties में हम बहुत सारे chemical properties को already complete कर चुके हैं और इस lecture में भी हम उसके कुछ और important chemical properties पर बात करेंगे जो आप सभी के exam के point of view से most important है तो चलिए अपने इस वीडियो की शुरुआत करते हैं लेकिन अगर आप सभी इस चैनल पर पहली बारा होंगे और अपने तयारी को सबसे बहतर बनाना चाहते हैं तो जरू नीचे दियो रट बटन पर क्लिक करके subscribe कर लिजिए साथ ही bell icon को all पर select कर लिजिएगा और पिछे lectures को नहीं देखे हैं तो i button पर आपको lectures मिल जाएंगे या फिर पूरे playlist का link आप सभी को description box में मिल जाएगा ठीक है आप सभी को description में हम telegram चैनल और whatsapp चैनल का link प्रोवाइड कर दिया है अगर उन से join नहीं है तो जरूर join कर लिजिए वहाँ पर आपको free of cost बहुत सारे benefits मिलते रहते हैं ठीक है तो चलिए अपने इस वीडियो की शुरुआत करते हैं हमने पिछे lecture में I think six properties तक हमने बात कर लिया था अब हम बात करते हैं अपने seventh property पर ठीक है यहाँ पर आप लोग अपने copy में heading दीजिएगा reaction with cyanide ठीक है अब हम क्या करने वाले हैं cyanide से reaction कराएंगे किसका ग्रिगना और रियेजेंट का और देखेंगे कि हमारे पास किस चीज का formation होता है ठीक है क्योंकि यह भी एक ऐसा property है जो आप सभी के exam के point of view से highly recommended होगा क्योंकि यह बहुत जादा importance रखता है ठीक है पूछा जाता है कई बार इसलिए मैं इसको करा भी रहा हूँ अब यहाँ पर अगर बात किया जाए तो समझिएगा जै कि weak से मेधिल्क साइनाईंड ठीक है वैसे कोई भी साइनाइड हो सकता है मैं फिलाल यहाँ पर स्पेसफ़िक के एक साइनाइड को ले लेता हूँ जिसे कह रहे हैं मेधिल्क साइनाइड ठीक है प्री एक्ट्सv positioning का它 Shen रियक्शन करता करता है छीक है अब यह आप लोग संटेंस तो लिखना सीखिया चुके उगे क्योंकि हमने से परार के रीक्षेंट के जो हमारे पास थिचाल का या तो यह ऐसा ही आप लोग समझ के होंगे क्योंकि मैंने पर आपस समस्तर से यह करना शुरू करी है आप से ठीक है तो जब हमारे पास मेथिल साइनाइड ग्रिगनौर रियेजेंट से रियक्शन करता है तो यह क्या करता है यह गिव देता है किस चीज़ को एक एडिशन प्रोड़क्ट को ठीक है एडिशन product ठीक है अब जब यह एक addition product को देता है तो उसका हम क्या करते हैं उसका हम hydrolysis कराते हैं तो which on hydrolysis ठीक है जिसका जब हम hydrolysis कराते हैं तो yield होता है हमें प्राप्त होता है क्या चीज़ प्राप्त होता है यहाँ पर यह important है यहाँ पर यह प्राप्त होता है ABC Tune ठीक है वैंसे आप की Tune लिक सकते हैं लेकिन आप की Tune अगर लिखेंगे तो यहां पर ∑CTINE लिखना पड़ेगा तो फिलाल मैंने यह पर EAC Tune लिखा है क्योंकि मैंने को पर है क्योंगे बात करते हैं संपने करते हैं तो अगर थो इसका अप C and triple bond हमारे पास क्या होता है nitrogen होता है ठीक है एंड यहाँ पर हम gregnord reagent ले रहे हैं तो यहाँ पर फिलाल मैं यही gregnord reagent लेता हूं CS3 mgbr ठीक है वैसे अगर आप CS3 को बदल देते हैं gregnord reagent में कोई भी हमारे पास alkyl group हो सकता है ठीक है वैसे कई जगहों पर आप लोग देखेंगे aerial group का भी हम उप्योग कर सकते हैं तो उससे घवराने की जवत नहीं आगे चलते हुए मैं एक reaction भी करा दूंगा उस पर तो आप आप लोग इतना तो समझ रहे हैं कि अगर हम इनमें से कुछ भी बदलाओ करेंगे हम किसी भी alkyl group में बदलाओ कर देंगे तो वह हमारे product का एक क्या का सकते हैं एक हमारे पास बड़ा member मिलने लग जाएगा ठीक है ऐसे कहा जा सकता है तो चलिके बात करते हैं समझ के होंगे इतनी तो difficult बात मैंने कुछ नहीं बोला है तो यहाँ पर क्या बनना है एक addition product बनना है तो addition product जो होगा वो unstable होगा इसलिए मैं यहाँ पर लिंक हो जाएगा तो इसलिए यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूं CS3 single bond C ठीक है एंड यहाँ पर हमारे पास double bond यन रहेगा एंड यहाँ से जो एक bond break हुआ है उससे मैं CS3 को लिंक कर दे रहा हूं ठीक है तो यह थोड़ा सा मैं बढ़ा कर दे रहा हूं यहाँ पर हमारे पास nitrogen से यह mg-br लिंक हो जाएगा तो मैंने यहाँ पर mg-br को लिंक कर दिया अब यहाँ पर हम क्या करा रहे है पूरे step को ध्यान दीजिए हमने एक addition product बना लिया उसका अब हम क्या कराएंगे hydrolysis कराएंगे ठीक है तो चलिए hydrolysis कराते हैं अब अगर हम hydrolysis कराते हैं और यह जो product बना है यह क्या है एक unstable product है ठीक है तो लिख देता हूं मैं कि यह एक unstable product है और इसका जा हम hydrolysis करा रहे हैं ठीक है तो it means that यहाँ पर हम h2o slash h plus का उप्योग करेंगे and then हमारे पास क्या-क्या release होगा यह बात तो हम जानते हैं कि mg OH-BR यहां से remove हो जाएगा and इसके साथ-साथ हमने बताया है acetone फार्म होगा तो अगर acetone फार्म होगा यानि कि nitrogen भी यहां से release होगा ठीक है तो आप जाहें तो product के तोर पर nitrogen का compound लिखे या फिर आप यहीं पर लिख दीजे कि वो भी release हो रहा है तो इससे कोई फरक नहीं लिखते रहों ठीक है तो हमारे पास इसके साथ-साथ निकलता है ammonia gas क्या निकलता है NH3 ठीक है कैसे release होगा आये चलिए बात कर लेते हैं ठीक है पहले मैं product लिख देता हूं उसके बाद समझाता हूं आप सभी को तो यहां पर हमारे पास product क्या बन रहा है CS3 single bond C and single bond CS3 and यहां यहां पर हमारे पास nitrogen निकला है तो यहां पर हमारे पास oxygen आकर link हो गया और इस प्रकारिया क्या बन गया यह हमारे पास बन गया है AC tone ठीक है तो यहां पर मैं लिखते रहूं AC tone okay and यहां पर आप लोग लिख लीजिए इसका नाम है methyl cyanide ठीक है methyl वैसे मैंने sentence में लिखवा दिया है तो आपको दिक्कत नहीं होगी लेकिन मैं फिलाल लिख दे रहा हूं ठीक है ओके अब यहां पर हम इस step को समझ लेते हैं क्योंकि यह बात तो हम पिछले काफी सारे reaction सही है समझते आ रहें कि यह कैसे रिलीज हो रहा है लेकिन अमूनिया गैस यहां पर कैसे रिलीज हुआ है इस पर सभिया यह बात कर लेते हैं तो देखो बच्चो यहां पर य से एच प्लस और ओएच माइनस टूटा है तो ओएच माइनस जो है यह बांड बनाते हुए बाहर निकल गया तो यहां कि वहांपर क्या बचा है ठीक है अच्छी बात तो जब एच प्लस हमारे पास बचा हुआ है तो यह एच प्लस अगेन यह टूओ के एक और इस बात को, तो यहाँ पर जब यहाँ निकलेगा, तो अगर यहाँ पर भी का जा सकता है, कि यहाँ पर S3O plus बन रहा है, ठीक है, यहाँ पर ऐसे भी का सकते हैं, कि यहाँ पर इसी को ऐसे भी लिखा जा सकता है, ORR, यहाँ पर 2H plus मिल रहा है, और यहाँ पर OH minus मिल रहा है, ठ अब समझेगा इस बात को यहां पर मैंने बोला कि oxygen आकन लिंक हुआ यानि कि यहां से भी एक hydrogen को और हम निकाल सकते हैं या फिर आप यहां से निकाल लीजिए या फिर कोई और H2O को तोड़ दीजिए, ठीक है, H2O के और भी molecules तोड़ सकते हैं तब भी हमारे पास H+, मिल सकता है या फिर यहां का OH- का 1H और निकल जाए तो इस प्रकार अगर बात किया जाए तो 3H+, निकलेंगे और यही 3H+, हमारे nitrogen से bond बनाते हुए NS3 बना ले रहे हैं और यहां से जो हमा इन चीजों के बारे में समझाए गया है, ठीक है, तो ज्यादा, ओके, ठीक है, साई सीजे समझ में आ चुकी होंगी, बहुत ज्यादा हमने यहां पर explain नहीं किया, लेकिन जितनी जरूरी चीज है थी, वो मैंने आपको समझा दिया, ठीक है, तो आप लोग क्या करिए, इतन टोन का formation हुआ, ठीक है, और इससे पहले भी मैं आपको कई बार समझा चुका हूँ कि किन किन reaction में हमारे इससे टोन का formation हो रहा है, तो वो बाते आपको ध्यान में रखनी है, क्योंकि वहां से question बनेंगे, ठीक है, तो आप लोग क्या करिए, इतनी चीजों का screen sort लीजे, उसक का नाम है, reaction with sulfur, ठीक है, ये बात नहीं पूछी जाती, ध्यान रखिएगा, क्या मैं बताने वाला हूँ, समझेगा इस बात को, ये बात आप से कभी भी नहीं पूछा जाएगा, कि गरिगर और रिएजेंट sulfur के साथ reaction करता है, तब क्या product बनाता है, ये नहीं पूछा जाता आप सिया पूछा जाता है, कि ऐसा कौन सा compound है, या ऐसा कौन सा हमारे पास element है, वैसे element कम chances है बोलने के लिए, ऐसे बोलेगा कि ऐसा कौन सा compound है, जिसके साथ गरिगर रिएजेंट का reaction कराते हैं, तो this product बनता है, अब this product क्या है, अभी बताऊंगा, ठीक है, तो चलिए पर बात करते हैं, और यहाँ पर मैं sentence को नहीं लिखवा रहा हूँ, diet reaction पर ही बात कर लेते हैं, ठीक है, अब जितने भी जो जरूरी रहेंगे, जो मुझे लगेगा कि इसका sentence लिखवा देना चाहिए, वही लिखवाँगा, दरवाजी skip करता हूँ, ठीक है, आप लोग sentence बन बनाया, तो अब यहाँ पर एक addition product देने लग गया, तो CS3 हो गया, यहाँ पर हमारे पास sulfur हो गया, यहाँ पर हमारे पास mg हो गया, यहाँ पर हमारे पास BR हो गया, ठीक है, तो यह क्या है, एक addition product है, जो की एक unstable होने वाला है, ठीक है, तो जब यहाँ एक unstable होने वाला है, एक क जा दूँगा ठीक है यहां पर मैं CS3 और C2 CH2 का भी उप्योग कर लेता हूं ठीक है इसे रेज करना पड़ेगा कोई बात थे तो यहां पर हमारे पास CS3 CH2 यानि कि कहा जा सकता है C2H5 का मुप्योग किया हूं और सलफर जो है वो यहां का बॉंड ब्रेक करता है और यहां पर सलफर दो बॉंड बनाए सकता है तो इस कार्बन से और इसी Mg दोनों से जुड़ जाता है ठीक है तो यहां पर Mg and Br बन गया ठीक है अर्यूगेटिंग मैं पॉइंट तो अब यह यहां पर हम क्या करते हैं जब यह एक अनिस्टेवल है यह तो हमारे पास किया बाहर सुथ के जानते हैं यहां पर Mg OH and BR बाहर हो जाएगा ठीक है तो बचा क्या बचा यहां पर हमारे पास CS3 single bond CH2 single bond यहां से sulfur है and यहां से जब OH बाहर निकला है तो H plus बचा ही है तो यहां पर H plus हमारे पास इस sulfur से आकर link हो गया और इसका नाम आप से पूछा जाता है यह हमारे पास थायो एलकोहल ठीक है क्या है थायो एलकोहल यह तो हम सभी जानते हैं कि यह sulfur है और यह हम सभी जानते हैं कि यह ethyl magnesium bromide है ठीक है जिसे हम grignol reagent काते हैं अब यह बात आपको ध्यान रखनी है आपसे बोला जाएगा कि ऐसा कौन सा compound है जिसके साथ grignol reagent का reaction कराने पर थायो एलकोहल मिलता है ठीक है तो यह बात आपको ध्यान रखनी है उम्मीद करता हूँ थायो एलकोहल से तो आपकी जान पहस्यान होगी ही फिप्त समेस्टर में ही ठीक है तो उम्मीद करता हूँ सही होगा ओके चली के बात करते हैं अब अपने अगले reaction पर reaction नम्मर 9 ठीक है reaction with ध्यान रखिएगा मैं वही reaction करा रहा हूँ जो आपसे कई बार पूछा गया है ठीक है और भी इनके अलावा reaction हो सकते हैं लेकिन फिलाल मैं इन्हीं reaction को करा देता हूँ तो reaction with है एथिल नहीं एथिलमीन ना लिखते हुए यहाँ पर एक दूसरा reaction मैं करा देता हूँ वह ज़्यादा पूछा जाता है chloramine ठीक है या फिर इसी को ही कहा जाता है monochloroamine ठीक है यह आप से अक्सर पूछ लिया जाता है तो ध्यान रखिएगा chloramine के नाम से पूछता है तो इसलिए मैं इसका नाम से ही करा दे रहा हूँ ठीक है तो यहाँ पर reaction क्या है हमारे पास है CS3-mg-br ठीक है and chloramine मतलब हमारे पास हो गया amine यानि कि NS2 और यहाँ पर हमारे पास chlorine आकर लिंक हो गया अब इसका हम क्या कराते हैं रियक्षन कराते है ठीक है अब जब यहाँ पर हम reaction कराते हैं तो ध्यान दीजेगा हम सभी जानते हैं कि यह हमारे पास CL है सियल जब भी प्रजन से दिखेगा तो उस सिच्वेशन में हमें इसका हाइड्रॉल्स कराने के जरूरत ही नहीं होती लेकिन मैं यहाँ पर एक और हायर मेंबर का उप्योग कर लेता हूँ सिच्चार्वशन को और यहां पर मैं ले लेता हूँ च्रोना करानी तो यहाँ पर हमारे पर वह किससे हमारे पास एक निया प्रोडक्ट बने गा जिसे हम कहेंगे mgclbr यह हमारे पास क्या हो जाएगा बाहर निकल जाएगा ठीक है अब जब यह हमारे पास बाहर निकल गया तो बचा क्या यह portion और यह portion हमारे पास निकल गया है nh2 यहाँ से आकर link हो जाएगा तो यहाँ पर हमारे पास बनेगा cs3 single bond ch2 and single bond nh2 और यह जो NH2 लगने की वज़ा से यहाँ पर केवल A की ही NH2 ऐसे भी समझ सकते हैं कि यह हमारे पास primary amine है ठीक है तो इसलिए इसका मैं नाम लिख देता हूँ कि यह हमारे पास है primary amine आप से अक्सर पूछा जाता है इसलिए मैं इस reaction को करा भी रहा हूँ कि हम Grignol reagent से primary amine का formation क ऐसे कर सकते हैं तो इस situation में आपको ध्यान में रखना है कि chloramine से reaction कराते हैं ठीक है इसका आप लोग नाम भी जानते हैं यहाँ पर हमारे पास एथिल एमीन बना हुआ है तो आप अगर नाम लिखना चाहें तो लिख सकते हैं यह हमारे पास गया है एथिल एमीन का formation हुआ है कि अधिल एमीन या फिर प्राइमरी एमीन ठीक है क्योंकि प्राइमरी एमीन के नाम से ज्यादा पूछा जाता है इसलिए मैंने इस reaction को कराया है ठीक है एंड यह तो हम सभी जानते हैं कि यह तो हमारे पास एक साइड प्रोडेक्ट के रूप में निकलेगा है ठीक है तो आ चलिए अब अगले रेक्सांस पर हम बात करते हैं कुछ और भी प्रॉपर्टी हमारे पास हैं अभी I think एक और लेक्टर लग जाएगा प्रॉपर्टी इसकर करने में तो चलीएब हम अपने अपने दसवे नमबर के प्रॉपर्टी पर बात कर लेते हैं ठीक है तो तंथ नं कराने वाले हैं थीक है तो ethyl format के बारे में तो आप सभी परचित हो ही चुके हैं क्योंकि हमने अपने पिछले लेक्टव्स में यहां बात कर दिया है ठीक है पिछले कुछ reactions में हमने इस बात को समझा है ठीक है तो अब जब ये बात हमने समझा है कि ethyl chloroformate क्या होता है तो यहाँ पर ध्यान दिखेगा, मैं यहाँ पर sentences को नहीं लिखवा रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पर diet reactions पर ही बात कर लेते हैं, sentence तो आप लोग बना भी सकते हैं, ठीक है, जवरत पड़ेगी तो आप लोग बता दीजिएगा, मैं अगले reactions से sentences को लिखवा दूँगा, लेकिन sentences को लिखवाने में थोड़ा extra time लगेगा, इसलिए मैं थोड़ा sort out कर रहा हूँ, ठीक है, तो ethyl chloroformat यानि कि हमारे पास हो गया CL, then single bond C, double bond O, single bond O, C2H5, इसी को ही हम क्या कहते है, ethyl chloroformat, ठीक है, क्योंकि ethyl format के बारे में तो हम जानते ही हैं, कि यहाँ पर hydrogen लगा रहता था, hydrogen को हमने chlorine से replace कर दिया, इसलिए इसे हम कहते है, ethyl chloroformat, ठीक है, अब इसका हम क्या करा रहे हैं, इसका हम ignored reagent से reaction करा रहे हैं, तो CS3, Mg, Br, ठीक है, वैसे आप C2H5 भी हुपयोग कर सकते हैं, तो उससे कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है, बस product का नाम change हो जाएग ऐसे situation में, तो हमारे पास क्या मिलेगा, एक addition product मिलेगा, कैसा मिलेगा, यहाँ पर हमारे पास CL है, single bond C, single bond O, single bond Mg, Br, ठीक है, then single bond O, C2H5, आप लोग समझ गया ना, कैसे मैंने किया, double bond को break किया, इतने reactions हमने discuss कर लिया, यह तो बताने कि जोत नहीं होनी चाहिए, यह bond break होगा यह bond break होगा, इसका एक pi bond break होगा, और then हमारे पास CS3, इस carbon से जाकर link हो जाएगा, तो मैंने CS3 लिखा दिया, and Mg, Br, जो है, वो इस oxygen से जाकर link हो जाएगा, तो वो मैंने लिखा दिया, ठीक है, and यह हमारे पास क्या है, एक unstable compound है, ठीक है, तो यहाँ पर मैं लिख देता ठीक, unstable compound, ठीक, अब जब यहाँ एक ideation product ऐसा बना है, जो कि unstable है, तो इसका हम क्या कराएंगे, क्या इसका हमें hydrolysis कराने की ज़रूरत है, या नहीं है, बताओ बच्चो, ठीक है, तो अगर आपने थोड़ा सा बस ध्यान दिया होता, कि यहाँ पर chlorine link है, और chlorine की वज़ा से इ मैंने पिछले reaction में इस बात को discuss किया है, तो इसलिए यहाँ पर हम direct click सकते हैं, कि यहाँ पर हमारे पास remove हो जाता है, mg, cl और br, ठीक है, और जब यहाँ यहाँ पर हमारे पास remove हुआ, तो हमारे पास product क्या बचा, हमारे पास product बन रहा है, यह हमारे पास cs3 है, तो cs3 को मैं addition होगा, ठीक है, तो इसलिए हमारे पास यहाँ पर oc2h5 मिल जाएगा, एंड यहाँ से हमारे पास mgbr भी निकला है, तो यह bond और यह bond मिलकर double bond बना लेंगे, तो double bond हमारे पास oxygen हो जाएगा, ठीक है, तो अब यहाँ पर अगर ध्यान दिया जाए, तो इन दोनों में क्या difference है, यहाँ पर chlorine की जहाँ पर हमारे पास methyl group आकर link हो चुका है, ठीक है, तो इसलिए इसका हम क्या नाम लिख सकते हैं, इसलिए इसका हम नाम लिख सकते हैं, इसी के according, कि यह हमारे पास ethyl chloroformate था, क्योंकि chlorine आकर link हुआ, यहाँ पर methyl आया है, तो methyl ethyl methyl format भी लिखा जा सकता है, या फिर इस C को ऐसे भी लिखा जा सकता है, यह हमारे पास बन चुका है, ethyl acetate, ठीक है, अगर आपको कुछ ना समझ मैं तो आप इसका general नाम तो जानते ही हैं, वो नाम लिख दीजिए, हमारे पास क्या बना है, ethyl acetate, ठीक है, यह हमारे पास ethyl group जुड़ा है, और अगर हम normally बात करते हैं, तो CS3, COOH होता है, तो H replace होकर C2H5 लिंक हुआ, यानि कि ethyl group जुड़ा है, तो इसलिए इसको हम ethyl acetate का सकते हैं, ठीक है, are you getting my point, शारी चीज़े समझ मैं आ चुकी है, नाम तो बहुत ही आसान था, ठीक है, बस थोड़ा सा मैंने difficult बनाया, जान बूझ कर कि आप लोग को easy नाम तभी समझ मैं का कि हाँ, यह easy है, ठीक है, तो यहाँ पर अगर आप नाम लिखना चाहें, तो इसका भी नाम लिखती जिए, यह हमारे पास है ethyl, and यह हमारे पास है chloro, and यह हमारे पास है format, ठीक है, वैसे नाम तो आप लोग समझी गया थे, reaction से ही, तो आप लोग लिखी लिए होंगे, चलिए अब बात करते हैं अपने अगले reaction पर रियाने की 11 नमर के, तो यहाँ पर हमाँ से बात यहाँ बोली जा रही है, reaction with, यहाँ पर हम पढ़ने वाले हैं, अगला हमारे पास reaction आता है, reaction with, methyl, ठीक है, methyl और यहाँ पर, चलो अभी reagent लिखूँगा, तो उसके एक और नाम भी लिखतूँगा, ठीक है, तो हमारे पास क्या है, चलिए गरिग नौर्ड रियेजेंट मैंने ले लिए, CS3, Mg, Br, ठीक है, यह मैंने ले लिए, then इसका मैंने reaction कराया, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर इसके according अगर बात क्या जा, तो यहाँ पर हमारे पास है methoxy, ठीक है, तो इसका हम नाम लिखेंगे, methoxy, ठीक है, methoxy, and यहाँ पर हमारे पास chlorine है, तो methoxy chloro, and यह हमारे पास है methane, तो इसलिए इसका हमारे पास नाम हो जाएगा, methoxy chloro methane, ठीक है, तो अब इस बार मैं किस से reaction करा रहा हूँ, इस बार मैं reaction करा रहा हूँ methoxy chloro methane से, ठीक है, और इसका मैं क्या कराने वाला हूँ grignol agent से reaction कराने वाला हूँ, तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए chlorine है, ठीक है, तो chlorine अगर presence है, तो उस situation में हमारे पास direct tmg, br, cl बाहर निकल जाएगा, तो यहाँ पर वही काम कर देते हैं, तो यहाँ पर हमारे पास क्या निकला, plus में mg and cl, ठीक है, जिसे मैं bracket में मना दूँगा, और यहाँ पर br हमारे पास बाहर निकल गया, बचा क्या, हमारे पास क्या, क्या मिल ला है, cs3, यहाँ पर मैंने लिखा cs3, यहाँ पर हमारे पास क्या मिल रहा है, यह बाहर ही हो गया है, एंड यह बाहर हो चुका है, तो यह हमारे पास portion आकर link हो जाएगा, cl से ही, देखो, ध्यान रखना बच्चो, यह portion मत आड़ कर देना, यह बाहरा portion आड़ होगा, क्योंकि यह ही बाउंड था, हमारे पास टूटा है, तो यह बाउंड जब टूटा है, तो यहाँ पर cs2 जो है, वह गुरूप आकर cs3 से link होगा, तो इसलिए यहाँ पर हमारे पास cs2 हो जाएगा, and then हमारे पास oxygen आकर link होगा, then हमारे पास cs3 आकर link हो जाएगा, ठीक है, are you getting my point, यह बात आप लोग समझे होंगे, ठीक है, तो इस परकार हमने क्या देखा, कि जब methoxy chloro methane से grignol reagent का reaction कराते हैं, तो इस परकार से पूरा reaction होता है, ठीक है, तो अभी आप क्या करेंए, हमने एक और reaction को discuss कर लिया, यहां पर एक मिनट, मैंने नाम नहीं लिखा न, यहां पर हम लिख सकते हैं, methoxy, methoxy, ethane, ठीक है, यह हमारे पास methoxy portion हो गया, और यह हमारे पास ethane हो गया, ठीक है, तो नाम में लिख देता हूँ, इसका नाम हमारे पास है, methoxy, एक मिनट, यह हमारे पास ethane है, लेकिन यहां पर भी carbon के संख्या है, तो फिलाल, methoxy ethane हो जाएगा, ठीक है, मुझे लगा है, methoxy propane हो जाएगा, ठीक है, नहीं, methoxy ethane हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि हमने methoxy word upio किया, यानि कि OCS3 को already denote कर रहा है, ठीक है, तो आप लोग क्या करें, इतनी चीजों का screenshot ले लीजिए, otherwise इसका तो और भी नाम हो सकता है, कोई दिक्कत की बात तो नहीं है, ठीक है, और मैंने सारी चीजों के बारे में discuss करी दिया है, आप लोग इतनी चीजों का screenshot ले लीजिए, उसके बाद हम अगले reaction की तरफ बढ़ते हैं, तो चलिए इस lecture को ही पर हम समाप्त करते हैं, जो अगला lecture आएगा, उसमें हम ग्रिग्नॉर्ड रिएजंट को पूरी तरीके से complete कर लेंगे, I think अगला lecture हमारे पास 40 से 45 मिनेट का बनने वाला है, क्योंकि कुछ ऐसे properties हैं, जो थोड़े से बड़े हैं, जैसे phenol का संथिस हम उसे छोटे numbers के लिए importance रखते हैं, ठीक है, तो उन्हें भी हम discuss कर लेंगे, ओके, तो इस lecture को ही पर हम समाप्त करता हूँ, उम्मीद करता हूँ, सारी चीज़े आपको समझ में आ रहे होंगे, कुछ भी अगर doubt होता है, तो जरूर comment section में पूछ लीजेगा, मैं कोसिस करूँ तो जरूर subscribe करने के साथ bell icon को all पर select कर लिजेगा, आप अगर subscribe नहीं करेंगे, तो आपके पास notification कैसे जाएगा, और notification नहीं जाएगा, तो आप class को अटेंडर नहीं करेंगे, तो आपके तयारी बहतर नहीं होगी, तयारी बहतर नहीं होगा, तो exam में नंबर कमाएंगे, तो एक चीजों से सारी चीजे लिंक है, तो शुरुवात छोटे छोटे step से करो, ठीक है, तो चलिए मिलते हैं आपने next video में तब तक पढ़ते रहिए, संघर्स करते रहिए, और सफल होते रहिए